अज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अगर आपके फोन में प्लेश टोर में किसी आपका अपडेट शो नहीं होता है अपडेट नहीं आता है तो ये प्रॉबलम ठीक कैसे करें तो इसके लिए आप अपने फोन में प्लेश टोर ओपन करिए ओपन करने के बाद अब पर राइट में आपकी ये Gmail ID का गोल सा प्रोफाइल फोटो आएगा तो इस गोल से आइकन पर किलिक करिए उसके बाद नीचे अभी ये Settings आएगा तो आप ये Settings पर नीचे किलिक करिए Settings में आने के बाद आएगा सबसे नीचे ये About तो ये About पर किलिक करिए अब नीचे आएए नीचे आने पर आएगा ये Play Store वर्जन इसके नीचे ये Update Play Store आएगा तो ये Update Play Store पर किलिक करिए यहाँ पर आएगा अब ये A New Version of Google Play Store विल वी Downloaded and Installed तो ये Understood पर किलिक करिए और एक से 2 मिनट बाद यहाँ पर जब Play Store अपडेट हो जाएगा उसके बाद चेक करिए अब Play Store में App Update शो हो रहा है बट अगर फिर भी नहीं होता है तो इसके लिए Play Store से बाहर आएए अब अपने फोन में Settings उपन करिए फोन की Settings में नीचे आएए Apps आएगा Apps पर किलिक करिए उपर अब ये App Management आएगा या फिर App Manager आएगा या फिर Manage Apps आएगा तो इन तीनों में से किसी एक नाम से आएगा इस पर किलिक करिए App Management उपन करने के बाद आपके फोन के सारे एप यहां पर आ रहे हैं तो नीचे आएए नीचे आएगे तो अब ये Google Play Store आएगा तो ये Google Play Store पर किलिक करिए उसके बाद उपर ये Force से स्टॉप करिए नीचे Force से स्टॉप पर फिर से किलिक करिए नीचे इसके Storage यूसे जाएगा इसके किलिक करिए, किलियर कैशे करिए, उपर ये किलियर डेटा पर किलिक करिए, डिलेट या फिर रोके करिए तो ये करने से कोई डेटा या फिर कोई अप डिलेट नहीं होता है तो यहां से बाहर आईए उसके बाद अपने फॉन को बंद करके चालू करिए या फिर अप एपस आएगा इसपे किलिक करिये अपडेट ऐलेफस आएगा इसपे किलिक करिए और यहां पर आपके फोन में सारे अप्डेट शो रहे हैं तो इस तरीके से आप रॉब्लम ठीक करें विडियो पसंद आई तो इस विडियो को सिर्द लाईगा जरूर करें